हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक गेड़ेगर है मैं एक मनोविकार सेख्स रोक सम्मोहन और नशामुक्ति तग्ये हूँ और मैं एनलपी ट्रेनर और एक कोश भी हूँ काफी सारे माबाप मेरे पास में आते हैं और वो शिकायत करते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो जूड बोलता है या टीवी बहुत देखता है या गुस्सा करता है होता गया है कि घर में एक तो दादा दादी रहते हैं तो टी-वी दादा दादी देखते रहते हैं Inner पिर मम्मी को जब फुरसत मिलती है तो मम्मी क्या करती है मम्मी टीवी लेखती है डैडी जब ऑफिस से आते हैं ऑफिस से आने के बाद में चाय पेपर पढ़ना चलू रहता है उनको जब समय मिल जाता है तो डैडी क्या कहते है उसे टीवी देखना है और वो टीवी देखते बत्लाब घर में सब प्रानी जो लोग है, दादा दी रहो, है मारो ये डैडी रहो जिनको जनको खाली समय मिलता है और जब जब वो खाली समय मिलता है तब तो वो टीवी देखते हैं, तो बच्चे क्या करेगा? बच्चे को भी जब खाली समय मेलेगा तो भी टीवी देखेगा क्योंकि माबा बोलते हैं डिवी मत देख टीवी मत देख उनके कतनी और करनी कंसी में फरक है तो भी उनकी तो देख रहते हैं तो इध बच्चे का टीवी का एडिक्षन है वह स्थ that the तो उनको खुद को पहले TV देखना कम करना पड़ेगा, या घर में बाकी लोग उनको जो है वो TV देखना कम करना पड़ेगा, दूसरा है, माबा बोलते हैं कि बच्चे जूड बोलते हैं, मेरा बच्चे को जूड बोलना सिखाया किसने, बच्चा जब पैदा हुआ तब तो उसको तो मैं नहीं था, आइडेंटिटी नहीं थी, भाषा नहीं थी, कुछ नहीं था, दो साल का जब बच्चा होता है, तो उसको भाषा आना शुरू हो जाती है, वो सेंटेंसे से पुरा बोलता है, उसको सिखाते रहते हैं, तो सिखता कहां से है, सिखता अपने परिवा यह सफिन कि परिवार के लोगे जूड़ कोई रहते हैं तो फिर वह से सीखेंगा मी जुड़नाButler मैं ऺखे, तु यह बहुत है कि बहुत बार ऐसा हुता है बहुता है कि पापा एधाल जो बोलता है कि पापा जब बात करने नहीं समय नहीं है और वह घर दे ऐए तो ये सिखाने वारे जो लोग है वो हम सब लोग है घर के बड़े लोग जो सिखाते हैं तो पहले ये देखना पड़ेगा कि घर के लोग उंको पहले प्रामानिकता से बात करने पड़ेगी सच्चा इसे बात करने पड़ेगी तब बच्चा भी सच्चे इसे बात करेगा फिर आई बात चिलाने की या घुस्सा करने की बच्चा घुस्सा करता है मैं बोलता हूँ वही सिखाया किसने क्योंकि जब मम्मी को उसके मन जैसा होता नहीं है तो चिलाती है बच्चे के उपर या पापा के उपर भी कभी-कभी जब मौका मिलता है तो पापा को जैसा मन जैसा कुछ होता नहीं है तो पापा भी चिल्ला थे है घर में तो बच्चे को ये समझ जाता है कि बही मन जैसा नहीं हुआ तो चिल्ला के काम हो जाता है तो वो भी वही सिकता है कि मन जैसा नहीं हुआ तो चिल्ला के काम करो चिलाओ चिखो जोर से ताकि वो बंद करने के लिए कम से कम अपने को जो भी कुछ है वो मिल जाएंगा तो ऐसा बोलो जाता है कि actions they speak louder than words कि आप जो बोलते है वो ऐसा करते है क्या और जो बोलने में और करने में यदि फरक है तो जो करते है वो ही लोगों को ज़्यादा ख्याल में रहता है आप जो बोलते है वो कम सुना ही आता है तो आज से यह माबापने प्रण करने का है कि जो बोलेंगे वो ही करेंगे और आपने अभी तक गंदगी करके रखियोंगे घर में में जो बोला वैसा करके कि जुड़ बोलना चिलना टीवी देखना तो उसको साफ करने के लिए भी बहुत टाइम लगेगा अब यह करते हो तो डेफिनेटली आपका भी बच्चा एक आदर्श बच्चा बन सकता है कि जो भी आप जैसा करते हो वैसे ही करेगा आपके बच्चे आपको जो लोग पता है आपके दोस्त होंगे उनके काफी घर में ऐसी प्रॉब्लेम होंगे कि बच्चा जुड़ बोलता है चिलाता है टीवी देखता है तो यह जो है वीडियो यह सबको शेर करो आप जितने भी आपके संपर्क में लोग होंगे वाट्स वो एक सच्चे इंसान की बढ़ी तैयार हो जाए तो आपको अच्छा लगाए हो तो जिरू सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो थैंक्यू बेरे मच्च